Hello everyone, I am Antima Yadav. आज का हमारा टॉपिक है कॉम्प्लिकेशन ऑफ डायलिसिस, मतलब कौन-कौन सी कॉम्प्लिकेशन ड्यूरिंग डायलिसिस पेशेंट को हो सकते हैं। तो दो तरीके के कॉम्प्लिकेशन होते हैं पेशेंट को, एक तो patient related complication, second machine and equipment related complication. तो पहले हम बात करेंगे पेशेंट रिलेटेड कॉम्प्लिकेशन कौन-कौन से हो जाते हैं। तो पहले hypotension, itching, muscles cramps, headache, nausea, vomiting, shivering and chills, GI bleeding and DDS. पहले हम बात करेंगे हाइपोटेंशन के बारे में। हाइपोटेंशन क्या होता है? नॉर्मल बीपी हमारी 120 बाई 80 एम एम ऑफ एच होती है। जब यही बीपी नॉर्मल से घट जाती है तो इस स्टेज को हम हाइपोटेंशन बोलते हैं। अब कोई पेशेंट है, फर्स्ट टाइम डायलिसिस कराने आया है, तो इसमें ये कॉम्प्लिकेशन बहुत कॉमन होते हैं। पेशेंट आया और उसको पेशेंट को फ्लूइड ओवरलोड हुआ रहता है तो हम यूएफ लगा के उसका फ्लूइड रिमूवल कर देते हैं। अगर ज़्यादा फ्लूइड, कभी-कभी ऐसा होता है कि ज़्यादा फ्लूइड रिमूव हो जाता है, तो इस कंडीशन में जो है हाइपोटेंशन होने के चांसेस होते हैं। जब पेशेंट के हम डायलिसिस करते हैं तो ब्लड लेके डायलिसिस करते हैं पेशेंट की, तो one two fifty M L blood जो है कार्पो-, एक्स्ट्रा कार्पोरियल सर्किट में रहता है, इसकी वजह से भी हाइपोटेंशन होने के चांसेस रहते हैं। अब हम इस कंडीशन में क्या करेंगे, इसका मैनेजमेंट कैसे करेंगे? अ, पहले तो हम यूएफ बंद कर देंगे, जब हम फ्लूइड पेशेंट का रिमूव कर रहे हैं बॉडी से, वो चीज़ हम बंद कर देंगे। ब्लड पंप स्पीड भी हम डिक्रीज कर देंगे, जैसे थ-, अ, तीन, अ, तीन सौ है तो हम ढाई सौ पे कर देंगे। उसके बाद हम ट्वेंटी फाइव एम एल का डिस्ट्रोज देंगे, दो सौ एम एल का बॉलिस देंगे हम नॉर्मल सलाइन। उसके बाद हम पिलो भी पेशेंट के सर से हटा देंगे और पैर को हम ऊपर कर देंगे। इससे जो है हमारा, अ, जो है हाइपोटेंशन जो है मैनेजमेंट हो जाता है। अब हम बात करेंगे ईचिंग के बारे में। डायलिसिस पेशेंट को ईचिंग क्यों होती है? डायलिसिस पेशेंट में ईचिंग बहुत ही कॉमन कॉम्प्लिकेशन होता है, क्योंकि पेशेंट में जब किडनी खराब जाती है पेशेंट की तो हम डायलिसिस करवाते हैं। किडनी का काम होता है, अ, एक्स्ट्रा फ्लूइड को और, अ, मेटाबॉलिक वेस्ट को जो होता है बाहर निकालता है। जब ये काम किडनी नहीं कर पाती है तो बहुत सारे poison, urea, uric acid, creatinine patient के बॉडी में बढ़ जाते हैं, इसकी वजह से ईचिंग होती है। तो इस एक कंडीशन में हम क्या करेंगे, हिस्ट-, एंटी हिस्टामिन इंजेक्शन देते हैं पेशेंट को, इससे जो है थोड़ा, अ, बेनिफिट होता है। अब हम बात करेंगे जीआई ब्लीडिंग के बारे में। Gastro intestinal bleeding, gastro intestinal bleeding क्या होती है? कभी-कभी ऐसा होता है कि पेशेंट को इंटरनल ब्लीडिंग होने लगती है, तो हम कैसे जानेंगे कि हमें जो है इंटरनल ब्लीडिंग हो रही है? तो पेशेंट जब वोमिट करेगा उसके साथ-साथ ब्लड का क्लॉट भी आएगा, तो इससे हम पता कर जानेंगे कि पेशेंट को इंटरनल ब्लीडिंग कहीं ना कहीं से हो रही है। तो इस कंडीशन में हम क्या करेंगे, हिपैरिन इन्फ्यूजन बंद कर देंगे। अब हम बताएंगे हिपैरिन क्या होता है, हिपैरिन का कार्य क्या होता है। हिपैरिन एक एंटीकोगुलेंट ड्रग्स होती है, ये जो है ब्लड को थिन करती है, मतलब, अ, ड्यूरिंग डायलिसिस हम पेशेंट को देते हैं तो ये ब्लड जो है, अ, उसको थिन करती है ताकि जो है ब्लड डायलाइजर में क्लॉट ना हो पाए। जब पेशेंट को ब्लीडिंग होती है, जीआई ब्लीडिंग होती है, इस कंडीशन में हम हिपैरिन इन्फ्यूजन जो है स्टॉप कर देंगे।
और हम पेशेंट को रेनिटिडिन इंजेक्शन देंगे। अब हम बात करेंगे मसल्स क्रैम्प्स के बारे में। पेशेंट को मसल्स क्रैम्प्स क्यों होता है? कभी कभी ऐसा होता है कि फ्लूइड रिमूवल ज़्यादा हो जाता है, फ्लूइड की कमी हो जाती है हमारे बॉडी में, डिहाइड्रेशन हो जाता है, इस अवस्था में भी मसल्स क्रैम्प्स होने के चांसेस होते हैं। और कभी-कभी ऐसा होता है डायलिसिस में सोडियम की मात्रा कम हो जाती है तब भी मसल्स क्रैम्प्स होने लगते हैं, या मतलब ऐसे बोल सकते हैं इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी हो जाती है बॉडी में हमारे, तब इस कंडीशन में जो है मसल्स क्रैम्प्स होते हैं। अब हम बात करेंगे shivering and chills. Shivering and chills कभी कभी इन्फेक्शन हो जाता है, डायलिसिस हो रही है, बहुत सारे पेशेंट आ रहे हैं, या अच्छे से प्रोसीजर एसेप्टिक प्रोसीजर से हम डायलिसिस नहीं कर रहे हैं तो पेशेंट को इन्फेक्शन हो जाता है। इस कंडीशन में जो है हमें शिवरिंग एंड चिल्स होती है। नोजिया, वोमिटिंग, हेडेक होता है, ये भी एक कॉम्प्लिकेशन है। नोजिया एंड वोमिटिंग, हेडेक कभी कभी ऐसा होता है एपिगैस्ट्रिक पेन एंड एसिडोसिस हो जाता है, इस कंडीशन में पेशेंट को हेडेक या नोजिया एंड वोमिटिंग होता है। अब हम बात करेंगे डीडीएस के बारे में, डायलिसिस डिसइक्विलिब्रियम सिंड्रोम। जब पेशेंट फर्स्ट टाइम डायलिसिस कराने आता है, ये कॉम्प्लिकेशन पहली बात तो जो कोई पेशेंट फर्स्ट टाइम डायलिसिस कराने आया है तो ये कॉम्प्लिकेशन बहुत ही कॉमन होते हैं। तो ये कॉम्प्लिकेशन डायलिसिस कराने के बाद ही क्रिएट होता है, डीडीएस मतलब डायलिसिस डिसइक्विलिब्रियम सिंड्रोम। इसमें होता है पेशेंट से ज़्यादा फ्लूइड रिमूव हो गया या कोई फर्स्ट टाइम कोई डायलिसिस कराने आया है वो टॉयलेट नहीं कर पा रहा है, तो इसमें जो होता है फ्लूइड की कमी हो जाता है तो ब्रेन में सेरिब्रल ओडिमा हो जाता है, तो इसे हम डीडीएस बोलते हैं, डायलिसिस डिसइक्विलिब्रियम सिंड्रोम। अब हम बात करेंगे equipment and machine related complication, जैसे कि इससे होता है ब्लड क्लॉट इन डायलाइजर और एयर एम्बोलिज्म। तो ब्लड क्लॉट इन डायलाइजर कभी-कभी ऐसा होता है ब्लड क्लॉट हो जाता है डायलाइजर में, एयर चली गई या कहीं क्लैम्प खुला रह गया तो एयर चली जाती है, तो इससे जो है ब्लड क्लॉट हो जाता है डायलाइजर में। और ब्लड लॉस भी हो जाता है। कभी-कभी जब ब्लड पंप स्पीड रहती है जहाँ घूमती है तो वो फट जाती है, इसकी वजह से भी ब्लड क्लॉट हो जाता है। अब हम बात करेंगे इसको मैनेजमेंट कैसे करें, तो हमें अच्छे से उसको ध्यान देना पड़ता है और ब्लड पंप स्पीड पे हमेशा ध्यान देनी रखती है। आशा करती हूँ आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल RGCSK dot EDU को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.